हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके चैनल Share Bazar with Ayush में। और दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tata Motors के स्टॉक के बारे में। Tata Motors के ऊपर दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे कि क्या कर सकता है Tata Motors आने वाले दिनों में, क्योंकि अभी आपको एक गिरावट देखने को मिल रही है Tata Motors के स्टॉक में, और क्या यहाँ से Tata Motors आपको बढ़ता हुआ देखने को मिल सकता है। तो सब कुछ दोस्तों आपको इस वीडियो में पता चलेगा। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारी स्टॉक मार्केट रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलती है, वो भी सबसे पहले, और आपको सारे अपडेट्स मिलते हैं अबाउट द स्टॉक मार्केट. आपको काफ़ी ज़्यादा देखिए यहाँ पे हम अपडेट्स देते हैं। आपको अभी थोड़ी देर टाइम पहले येस बैंक के ऊपर वीडियो आता हुआ देखने को मिला है, उससे पहले विप्रो, देन उससे पहले ट्राइडेंट आपको देखने को आता है। तो सारे दोस्तों यहाँ पे वीडियोस आपको आते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो आप जस्ट चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, यहाँ पे आपको सारे स्टॉक मार्केट रिलेटेड इन्फॉर्मेशन बहुत ही जल्द मिलती है, तो आप बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे Tata Motors के ऊपर। तो दोस्तों देखिए, Tata Motors में आपको लगातार देखने को मिल रहा है कि Tata Motors का स्टॉक यहाँ पे आपको गिरता हुआ नजर आ रहा है, बढ़िया नहीं कर पा रहा है। लगातार हमको देखने को मिल रहा है Tata Motors अब एक रेंज बाउंड ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। जब से वो खबर निकल के आई थी अबाउट द चिप शॉर्टेज, उसके बाद से आपको देखने को मिला है साढ़े तीन सौ या फिर कह सकते हैं तीन सौ साठ रुपये के लेवल से एकदम आपको स्टॉक तीन सौ दस रुपये के आसपास आता हुआ देखने को मिला है। और स्टॉक में आपको एक बड़ी गिरावट यहाँ पे Tata Motors के अंदर देखने को मिली। लेकिन जो सबसे बड़ी बात दोस्तों यहाँ पे आपको याद रखनी है या फिर समझनी है कि Tata Motors देखिए कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है। कंपनी सबसे बढ़िया क्या होती है, देखिए जो कंपनी अपनी गलतियों को ना छुपाए उस कंपनी के ऊपर दोस्तों आप विश्वास कर सकते हैं। और यहाँ पे Tata Motors ने क्या किया है, Tata Motors ने साफ-साफ दोस्तों जो उनकी गलती थी या फिर जो उनको दिक्कतें आ रही थी उसके बारे में साफ-साफ कह दिया। उन्होंने कहा कि देखिए आप एक्सपेक्टेशन मत रखिए अभी वाले क्वार्टर्स में, लेकिन ऐसा नहीं किया है कि आगे वाले क्वार्टर्स में आपको स्टॉक बढ़ता हुआ देखने को नहीं मिलेगा या फिर कंपनी की परफॉर्मेंस नहीं सुधरेगी। उनका बस ये कहना था कि आप समझिए कि Tata Motors में आपको गिरावट आने वाले सेशंस में कुछ देखने को मिल सकती है या फिर कंपनी की जो परफॉर्मेंस रहेगी क्यू वन की या फिर क्यू टू की, उसमें आपको एक डाउनफॉल देखने को मिल सकता है, क्योंकि कंपनी का जो यहाँ पे बिजनेस है उसके अंदर एक इफेक्ट पड़ेगा। क्या इफेक्ट पड़ेगा? क्योंकि गाड़ी नहीं बिक पाएगी, बिकॉज आपको वो चिप्स की शॉर्टेज यहाँ पे देखने को मिलेगी। उसकी जो पूरी शॉर्टेज थी उसके कारण दोस्तों यहाँ पे कंपनी के ऊपर एक काफ़ी बड़ा दिक्कत का सामना दोस्तों कंपनी को करता हुआ यहाँ पे देखने को मिलने वाला था। और वही देखिए कंपनी ने साफ-साफ यहाँ पे अपनी कमेंट्री में कह के बता दिया। कंपनी की एजीएम हुई, उसमें कंपनी की एजीएम के में भी देखिए साफ-साफ ये कहा गया कि आपको जो यहाँ पे चिप्स की शॉर्टेज है वो सिर्फ यहाँ पे सिर्फ Tata Motors के अंदर नहीं आती हुई देखने को मिलेगी। ऐसा नहीं है कि आपको जो चिप्स की शॉर्टेज है वो सिर्फ अकेले Tata Motors के बिजनेस में आती हुई देखने को मिलेगी। ये सारे एक्स वाई जेड जो भी दोस्तों ऑटो मेकर्स है फिर कंपनीज है उनके अंदर यहाँ पे आपको आती हुई देखने को मिलेगी ये दिक्कत। लेकिन अकेली Tata Motors ऐसी कंपनी थी जिसने साफ-साफ कह दिया कि हमारे इस बिज़नेस के अंदर अभी ये दिक्कत आ रही है, इसके लिए आपको क्यू वन और क्यू टू का जो यहाँ पे बिज़नेस रहेगा वो ख़राब होता हुआ देखने को मिल सकता है। कंपनी की परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे एवरेज से भी ख़राब देखने को मिल सकती है और साफ साफ कंपनी ने ये आपको कह के बता दिया। लेकिन उन्होंने, उनका ये भी कहना था कि क्यू थ्री से आपको कंपनी के अंदर जो यहाँ पे डिमांड है या फिर हम कह सकते हैं जो रिकवरी है वो साफ साफ आपको आती हुई देखने को मिल जाएगी, जिसके कारण यहाँ पे क्यू थ्री के अंदर बिजनेस में आपको बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। तो आपको जस्ट क्या करना है, आपको देखिए कंपनी के एक्सप्लेनेशन के ऊपर जाना है, कंपनी क्या कह के चल रही है उसके ऊपर दोस्तों आपको, आपको विश्वास रखना है। अब सबसे बड़ी बात क्या है, कंपनी के अंदर दोस्तों एस इन्वेस्टर राकेश झुनझुनवाला का खुद का यहाँ पे पैसा लगा हुआ है, आपको ये पता है। देखिए अगर हम कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न पे जाए तो देखिए यहाँ पे अगर हम देखें तो देखिए आपको देखने को मिलेगा प्रमोटर्स धीरे धीरे लगातार आपको यहाँ पे स्टेक बढ़ाते हुए देखने को मिल रहे हैं। आपको देखने को मिलेगा टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड करीबन 43% यहाँ पे स्टेक आपको होल्ड करता हुआ देखने को मिलता है और यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा देखिए लोगों का यहाँ पे पैसा लगाता हुआ आपको देखने को मिलेगा। लेकिन सब जो सबसे बड़ी बात दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी कि यहाँ पे जो जो इन्वेस्टर्स है उसमें से एक आपको दोस्तों राकेश झुनझुनवाला खुद देखने को मिलते हैं, जो यहाँ पे इसके अंदर स्टेक होल्ड करते हुए देखने को मिलते हैं। और वो सबसे बड़ा देखिए आपके लिए एक पॉजिटिव है, बिकॉज अगर राकेश झुनझुनवाला खुद यहाँ पे स्टेक होल्ड करके रख रहे हैं तो आपको पता है कि देखिए क्या कंपनी के अंदर वैल्यूएशंस होगी जिस बेसिस पे उन्होंने इस कंपनी के अंदर पैसा लगाया है। देखिए झुनझुनवाला, राकेश, राधेश्याम, तो देखिए ये खुद यहाँ पे आपको स्टेक होल्ड करते हुए देखने को मिलते हैं। 1.29% दोस्तों उनकी कंपनी के अंदर स्टेक है। और अभी जब यहाँ पे और भी शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको आता हुआ देखने को मिलेगा तो याद रखिएगा वो यहाँ पे स्टेक आपको बिल्कुल भी कम करते हुए नजर नहीं आए हैं, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सारे शेयर होल्डर्स के लिए। और दोस्तों याद रखिएगा जब भी आप किसी स्टॉक के अंदर निवेश करते हैं तो आपको निवेश अगर पर्पस पे लिया है तो याद रखिए उसमें टाइम होराइजन थोड़ा सा बड़ा होता है। अगर आप मामूली गिरावट से डरेंगे, क्योंकि देखिए ये स्टॉक है, स्टॉक का नेचर होता है बढ़ना और घटना, और न्यूज़ बेसिस पे आपको दे, देखने को हमेशा मिलता है कि स्टॉक ज़्यादातर बहुत बड़ा रिएक्शन देते हुए नजर आते हैं, जो आपको पहले भी देखने को मिला है। पहले याद रखिएगा काफ़ी बार Tata motors की जो खबरें हैं वो टेस्ला के साथ निकल के आती थी, जिस पे स्टॉक रिएक्ट भी करता था, फिर आपको ऊपर बढ़ता हुआ देखने को मिलता था। और अभी एक ख़राब न्यूज़ निकल के आई जिसके कारण देखिए स्टॉक के यहाँ पे आपको गिरावट भी देखने को मिल गई। तो देखिए स्टॉक मार्केट का नेचर है वो न्यूज़ बेसिस पे आपको चलता हुआ देखने को मिलता है, स्टॉक्स उस पर रिएक्ट करते हुए देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर आप इन्वेस्टर है तो देखिए इतने छोटे मोटे फ्लक्चुएशन से आपको डरना नहीं चाहिए। ट्रेडर्स के लिए मैं बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ, याद रखिएगा ट्रेडर्स डेफिनेटली उनके लिए दिक्कत रह जाती है बिकॉज उनका यहाँ पे पैसा अटक जाता है। लेकिन इन्वेस्टर जो यहाँ पे है वो डेफिनेटली दोस्तों टाइम दे सकते हैं स्टॉक को बढ़ने के लिए, और वो आपको बढ़ता हुआ देखने को डेफिनेटली मिलेगा भी। ऐसा नहीं कि देखिए स्टॉक आज बढ़ रहा है, घट रहा है तो देखिए कल बढ़ेगा नहीं, ऐसा आपको देखने को नहीं मिला है। और सबसे बड़ी बात जो आप आपको देखने को मिल रही है, तीन सौ रुपये के बिलो शेयर आपको जाता हुआ देखने को नहीं मिला है। एक बार देखिए शेयर के चार्ट पे अगर हम यहाँ पे लौटे, उससे पहले दोस्तों एक बार Tata motors की आज की क्लोजिंग पे अगर नजर डालें तो देखिए तीन सौ दस रुपये दस पैसे पे क्लोजिंग दी है। आज स्टॉक ने बढ़ने की पूरी पूरी कोशिश की थी, तीन सौ बारह रुपये पचासी पैसे का आपको आज इंट्राडे हाई लगता हुआ देखने को मिला था। आज की वॉल्यूम्स पे अगर दोस्तों हम नजर डालें तो आपको देखने को मिलेगा आज स्टॉक के अंदर काफ़ी ठीक ठाक वॉल्यूम्स होती हुई नजर आई है। करीबन दो करोड़ छत्तीस लाख शेयर्स दोस्तों ट्रेड होते हुए नजर आए आपको। और आपको जो यहाँ पे आज डिलीवरी देखने को मिली है वो करीबन यहाँ पे 29 परसेंट के आसपास देखने को मिली है, जो करीबन 67 लाख शेयर्स रिप्रेजेंट करता है। तो डिलीवरी भी देखिए ठीक है, वॉल्यूम्स भी आपको बढ़िया देखने को मिल रही है, जो डेफिनेटली एक बहुत ही क्रूशल होता है शॉर्ट टर्म के लिए। शॉर्ट टाइम में कैसा कर सकता है वो वॉल्यूम्स पर डिपेंडेंट करता है और आपको लगातार वॉल्यूम्स दोस्तों जो है वो दो करोड़ से ज़्यादा देखने को मिल रही है और आज भी देखिए स्टॉक के अंदर वॉल्यूम्स आपको बढ़िया लौटती हुई नजर आई है, जो डेफिनेटली एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। अब मैं आपको दोस्तों शेयर के चार्ट पे लेके जाता हूँ, जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना, बिकॉज अगर यहाँ से कैसा कर सकता है स्टॉक आपको शॉर्ट टर्म में, वो देखेंगे अगर हम चार्ट पे जाए तो। तो Tata motors देखिए जो सबसे इंपॉर्टेंट था कि आपको ये शेयर तीन सौ रुपये के क्या बिलो ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन था, क्योंकि आपको जिस तरह से गिरावट देखने को मिल रही थी, स्टॉक ने एक क्रूशियल सपोर्ट तोड़ा था तीन सौ पैंतीस रुपये का और इसके बाद कहा जा रहा था कि तीन सौ पच्चीस का अगर इसने सपोर्ट तोड़ दिया तो तीन सौ रुपये के बिलो आपको ये स्टॉक ट्रेड करता हुआ देखने को मिल जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। आपको जो रिएक्शन मिलता हुआ देखने को मिलना था वो देखिए स्टॉक के ऊपर पहले मिल चुका और उसके बाद अब देखिए स्टॉक यहाँ पे तीन सौ रुपये के बिलो नहीं गया। अब पिछले पाँच दिन के अंदर क्या हुआ है नोट करिए, पिछले पाँच दिन के अंदर शेयर यहाँ पे आपको डेढ़ परसेंट के आसपास की बढ़त दिखा रहा है और अभी किस जोन के आसपास अटका हुआ है, तीन सौ तेरह रुपये। तीन सौ तेरह रुपये दोस्तों स्टॉक यहाँ पे आपको उसके ऊपर निकलता हुआ देखने को नहीं मिल पा रहा है। तीन सौ तेरह रुपये एक रेजिस्टेंस के तौर पे काम करता हुआ देखने को मिल रहा है, जो डेफिनेटली एक रेजिस्टेंस है। बट ये रेजिस्टेंस देखिए जैसे आपको टूटता हुआ देखने को मिलेगा, डेफिनेटली इसके बाद स्टॉक के अंदर एक वापस से बड़ा रिएक्शन देखने को मिल सकता है और स्टॉक फिर वहां से आपको बढ़ता हुआ देखने को मिल सकता है। अभी क्या देखने को मिल रहा है हमको, स्टॉक वो तीन सौ तेरह, तीन सौ पंद्रह का लेवल जो है वो एक रेजिस्टेंस के जोन पे काम कर रहा है और जैसे वो रेजिस्टेंस देखिए आपको टूटता हुआ नजर आएगा स्टॉक के अंदर यहाँ पे तीन सौ बीस से लगाकर तीन सौ पच्चीस रुपये आपको शॉर्ट टर्म में देखने को मिल जाएंगे। क्या हो रहा है देखिए, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म में देखिए डिफरेंस क्या होता है कि लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म में, शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी काम करती है, लॉन्ग टर्म में आपको कंपनी की गाइडेंस कंपनी के ऊपर कैसा काम कर रही है वो दोस्तों यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट काम करती हुई देखने को मिलती है। और short term as a trader अगर, अगर मैं बात करूँ तो देखिए शॉर्ट टर्म में ये स्टॉक अभी भी बुरा नहीं है, काफ़ी क्रूशियल लेवल्स के आसपास मिल रहा है और मुझे लगता है कि इन लेवल्स के आसपास जिन लोगों को भी खरीदारी करनी है वो डेफिनेटली बाइंग करे, क्योंकि ये लेवल्स ऐसे हैं जहाँ पे आपको वापस से देखिए शेयर नहीं मिलेगा। कंपनी के रिजल्ट आपको जैसे देखिए निकलते निकलने आएंगे उसके बाद देखिए कंपनी के ऊपर पहले मार्केट रिएक्शन दे चुका है, थोड़ा बहुत रिएक्शन आपको पहले ही देखने को मिल चुका है, थोड़ा बहुत रिजल्ट आने के बाद देखने को मिल जाएगा, लेकिन मुझे लगता है कि रिजल्ट से पहले भी ये शेयर आपको तीन सौ पच्चीस, तीन सौ तीस रुपये से तीन सौ चालीस रुपये का लेवल भी दिखा देगा, क्योंकि इसके अंदर जो लेवल्स मुझे लगता है कि देखने को मिलने वाले हैं शॉर्ट टर्म में वो बहुत ही बढ़िया है। और एक शेयर ये ऐसा है जो बिल्कुल आपको देखिए शॉर्ट टर्म में बढ़िया तेज़ी करता हुआ देखने को मिलेगा। जस्ट हमको पेशेंस के साथ इस स्टॉक को होल्ड करके रखना है। तीन सौ पंद्रह रुपये, तीन सौ तेरह रुपये का रजिस्टेंस देखिए जैसे ये क्रॉस करेगा एक बड़ी तेज़ी आपको देखने को मिल जाएगी Tata motors के अंदर। और बिल्कुल क्रूशियली मैं आपको यही कहूँगा कि देखिए इस स्टॉक को बेचने का कोई भी सेंस नहीं बनता है, होल्ड करके चलिए। एक बार टेक्निकल्स पे दोस्तों अगर हम नजर डालें तो टेक्निकल्स क्या करें, टेक्निकल्स देखिए यहाँ पे साफ साफ आपको जो कहते हुए देखने को मिल रहा है कि आखिरी मिनटों में शेयर में अभी भी यहाँ पे बाइंग देखने को मिली है, ऑसिलेटर साफ साफ यहाँ पे बाइंग आपको सजेस्ट करते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो यही है कि जब तक तीन सौ रुपये के ऊपर मेंटेन है तब तक हमको कोई चिंता की बात नहीं है।
शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी देखिए थोड़ा सा रोल प्ले करती है और वो करेगी भी सही, लेकिन आप मान के चलिए कि अगर यहाँ से आप अगले एक साल का भी टाइम होराइजन रखेंगे तो ये शेयर आपको 500 से 600 रुपये के टुवर्ड्स ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा। और दो से तीन साल भी अगर मैं आपको कहूँ तो अगर आप रखते हैं तो याद रखिए हज़ार रुपये से कम आपको नहीं मिलने वाला है, क्योंकि वैल्यूएशन अनलॉकिंग होगी। ये आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर नंबर वन पे काम करती हुई देखने को मिल रही है। तो देखिए वैल्यूएशन सस्ते हैं तो बाइंग करने का मौका है, फिर बढ़ेंगे तो देखिए यहाँ पे सब लोग चूकेंगे। यही है कि देखिए शॉर्ट टर्म में आपको वॉलेटिलिटी रोल प्ले करेगी, बार बार यही कह रहा हूँ ताकि आप समझिए दिक्कत है तो डेफिनेटली आपको उसके ऊपर काम करता हुआ ये कंपनी देखने को मिल रही है। ऐसा नहीं कि कंपनी काम नहीं कर रही है, कंपनी की तरफ से साफ साफ कमेंट्री निकल के आ रही है ताकि वो इन्वेस्टर्स को जागरूक कर रहे हैं कि हाँ हमारे साथ ऐसी दिक्कत है। बाकी कोई कंपनीज देखिए ऐसा नहीं करती है। Tata Motors एक ऐसी कंपनी है because one of the most renowned companies में से एक आती है टाटा ग्रुप, और वो आपको देखने को मिला है। तो बिल्कुल जिन लोगों को यहाँ पे खरीदारी करनी है वो खरीदारी करें। अगले एक महीने का मेरा लक्ष्य है करीबन तीन सौ पच्चीस रुपये का, जस्ट तीन सौ रुपये का स्टॉप लॉस मेंटेन करके आपको यहाँ पे चलना है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, होप आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़ो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.